Hello everyone welcome back to the channel so सामने जो आपको कार दिख रही है, इसको कौन नहीं जानता। This is Maruti Suzuki Ciaz and ये जो हमारे सामने वेरिएंट खड़ा है this is Alpha plus sports edition ये है जिसमें आपको थोड़े बहुत ब्लैक इंसर्ट्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि स्कर्टिंग्स हो गई, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वहाँ पर स्पॉइलर आपको मिल जाएगा एंड जो आपके ओ आर है, वो भी आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलते हैं। तो आज इसके बारे में बात करते हैं, देखते हैं इसमें कितने इंजन ऑप्शन हमें मिलते हैं एंड क्या इसकी प्राइसिंग रहेगी एंड सबसे ज़रूरी चीज़, क्या ये 2022 में लेना वर्थ है या नहीं, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम यही मॉडल देखते आ रहे हैं Ciaz का। ये भी बात करें क्या इसको अपडेट की ज़रूरत है या नहीं, अगर इसके राइवल से हम इसको कंपेयर करें तो। So watch this video till end. So so, सबसे पहले की से स्टार्ट कर लेते हैं। सो, जब से Ciaz आई है तब से आपको ऐसी ही की देखने के लिए मिल जाती है। जो कि मुझे तो काफ़ी पर्सनली अच्छी लगती है। अगर मैं इसको स्विफ्ट या बलेनो की की से कंपेयर करूँ तो यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक एंड बूट को अनलॉक करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। इधर आपको सुजुकी का लोगो भी मिल जाता है। अगर फ्रंट की बात करूँ so this is the front view of the car. Headlamp से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर आपको एल ई डी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं विद दी डी आर एल्स आप देख सकते हैं। एंड आपको इस वाले वेरिएंट में पूरे अंदर जो है ब्लैक फिनिश मिलेगी हेडलैम्प्स में। इसी के नीचे मैं आ जाऊँ सो यहाँ पर आपको एल ई डी फॉग लैम्प्स मिलते हैं। एंड ये जो चीज़ आपको पूरी, पूरी पियानो ब्लैक फिनिश में मिलती है। ग्रिल की बात करूँ तो ग्रिल कुछ ऐसी देखने के लिए मिलती है आपको जहाँ पर आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है। एंड इसी के साथ यहाँ पर आपको क्रोम इंसर्ट्स मिल जाते हैं थोड़े से। और अब साइड प्रोफाइल की तरफ मैं आ जाता हूँ। So this is the side profile of the car. Alloy wheels आपको ब्लैक फिनिश में मिलते हैं और फ्रंट में आपको डिस्क एंड रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। एक बार टायर साइज़ की मैं बात कर लेता हूँ। So this is 195 55 R sixteen sixteen inches के आपको ऐसे कुछ एलॉय व्हील्स मिलते हैं जो कि मुझे तो अच्छे लग रहे हैं देखने में। इसी के साथ आपको यहाँ पर साइड स्कर्टिंग में मिल जाती है ब्लैक फिनिश में। वहीं पर ही आपको ओ आर वी मिलता है, ये भी आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। यहाँ पर आपको साइड टर्निंग इंडिकेटर्स भी यही मिलते हैं ओ आर वी पे। This is electrically adjustable and auto foldable. अब यहाँ मैं आ जाऊँ सो ये डोर हैंडल आपको क्रोम फिनिश में मिल जाता है विद द रिक्वेस्ट सेंसर, आप यहाँ देख सकते हैं। बी पिलर आपको पियानो ब्लैक फिनिश में नहीं मिलता, ये आपको मैट ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। एंड अब आ जाते हैं एक बार रियर प्रोफाइल की तरफ। So this is the rear profile of the car. आप देख सकते हैं आपको पीछे एलईडी टेल लैम्प्स मिलते हैं एंड आपको इस वाले वेरिएंट में स्पॉइलर भी देखने के लिए मिल जाता है जो कि ब्लैक ही मिलता है। एंड यहीं पर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिलता है। इसी के साथ यहाँ सुजुकी का लोगो मिल जाता है, इधर Ciaz की बैजिंग मिल जाती है, इधर स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाती है। रियर में आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं एंड इधर आपको कैमरा की प्लेसमेंट यहाँ मिलती है। If you talk about the boot space तो 510 लीटर्स का आपको यहाँ पर बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है। इसमें आपको एक लैम्प भी मिलता है। स्पेयर व्हील की बात करो so it isn't an alloy, आप देख सकते हैं। इंटीरियर की एक बार बात कर लेते हैं तो आपको फुली ब्लैक इंटीरियर मिलता है। ऐसा कुछ आपको स्टीयरिंग व्हील देखने के लिए मिल जाता है। ये तो आपने काफ़ी कार्स में देखा होगा मारुति की, जब से Ciaz आई है तब से यही स्टीयरिंग व्हील आ रहा है।
इधर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं। इधर आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाते हैं। ऐसी कुछ इसकी आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिल जाता है। इसमें आपको लेफ़्ट साइड पे आपका आरपीएम मीटर मिल जाता है, राइट साइड पे आपको आप, आपका स्पीडोमीटर मिल जाता है। एंड बेसिक इन्फॉर्मेशन ये दे देता है, सर्विस रिकॉर्ड वगैरह, माइलेज बता देता है, रेंज बता देता है, कितने किलोमीटर्स बता देता है। एंड ऐसे आपको यहाँ पर लाइटिंग भी मिल जाती है, आप देख सकते हैं। मतलब अच्छा लगता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। उसी के साथ इसी साइड, इस साइड आपको थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है। इधर आपको पुश बटन स्टार्ट मिलता है एंड यहाँ पर आपको auto start stop on and off करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। इधर आपका हेडलाइट लेवलर आपको मिल जाता है। एंड डोर्स की बात करो सो यहाँ पर आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल मिल जाते हैं। इधर आपको ओ से कंट्रोल मिल जाते हैं। एंड आपको यहाँ एक बॉटल होल्डर मिल जाता है। अगर यहाँ जाऊँ मैं सो इधर आपको ये इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जो कि अगर इसके राइवल से कंपेयर करूँ तो छोटा है यार काफ़ी। लेकिन अगर इसके टच रिस्पॉन्स की बात करूँ तो वो थोड़ा सा मुझे स्लो लगा। अगर मैं बाकी कार से कंपेयर करूँ तो इसको अपडेट की ज़रूरत ज़रूर है इस कार को। एंड इसी के नीचे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। और यहाँ पर मैं दिखाऊँ तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। इधर यूएसबी एंड ऑक्स के लिए ऑप्शन मिल जाता है। ऑक्स वैसे आजकल कोई दे नहीं रहा है, बट Ciaz में आपको अभी भी ऑप्शन मिल जाता है इसका। इधर आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। And you'll be getting twin cup holders over here. And ये इसका जो भी ऐसी आपको गियर नॉब देखने के लिए मिल जाती है, जब से Ciaz आई है तब से यही चलती आ रही है। आपको स्विफ्ट में भी यही देखने के लिए मिलती है। मतलब मारुति के जो भी मैनुअल मॉडल्स हैं उनमें आपको यही गियर नॉब देखने के लिए मिल जाएगी most most of the cars में। यहाँ आपको सेंटर आर्म रेस्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी छोटा है एंड ये स्लाइडेबल भी नहीं है। इसी के साथ आपको थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है इसमें, आप इसमें अपना वॉलेट रख सकते हैं और तो कुछ आएगा नहीं, या कुछ छोटी मोटी चीज़ जो भी है वो रख सकते हैं। ग्लव बॉक्स की तरफ आ जाते हैं। सो ग्लव बॉक्स भी आपको डिसेंट साइज़ का मिलता है, ये एयर कूल्ड नहीं है। एंड यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत स्टोरेज स्पेस मिल जाती है, जैसे कि आप अपने कार के मैनुअल्स वगैरह हैं वो स्टोर इसमें कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर मिल जाता है एंड आपको इस कार में ऑटो डिमिंग I R में मिलता है, आप ये देख सकते हैं। और इस साइड आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है but there is no light. And इस साइड की बात करो तो यहाँ सिर्फ एक टिकट होल्डर मिलता है। तो अब एक बार इस कार की रियर सीट पे चलते हैं एंड वहाँ मैं आपको दिखाता तो मैं बात कर लेता हूँ रियर सीट्स की। सो सबसे पहले डोर से स्टार्ट करते हैं। सो सेम यहाँ पर आपको पावर विंडो का एक स्विच मिल जाता है, इधर एक बॉटल होल्डर मिल जाता है, स्पीकर यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा एंड ये आपको यहाँ क्रोम फिनिश में मिल जाता है। अब रियर सीट का कंफर्ट मैं आपको बताता हूँ। तो देखो यार, अगर मैं इसकी रियर स्पेस वो करूँ ना कंपेयर, तो वरना से ज़्यादा आपको यहाँ मिल जाती है। अगर मैं सीधा सीधा इसकी राइवल जो है वरना या होंडा सिटी जो भी है उनसे ज़्यादा मिलती है। आप ये देख सकते हैं, बहुत अच्छी कुशनिंग है सीट्स की। अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा बेटर हो सकता था। एंड अगर हेडरूम की बात करूँ तो वो थोड़ा सा कम है, बट और को कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। अगर आप मेरी हाइट के हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इधर आपको ए सी वेंट्स मिल जाते हैं एंड यहाँ पर भी आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलता है। अब जो है यहाँ पर ना चार्जिंग पोर्ट दे देना चाहिए सॉकेट हटा के। एंड इधर थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है आपको। और अगर मैं यहाँ आऊँ तो यहाँ पर आपको सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाता है। ये अभी मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको। विद ट्विन कप होल्डर्स आप देख सकते हैं। आपको जो चारों हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल मिलते हैं एंड रियर में आपको ये कर्टन में मिल जाता है। चार हेडरेस्ट मैंने इसलिए बोला है, दो यहाँ पर एंड दो आगे के। और इधर आपको ये लैम्प भी देखने को मिल जाता है, लेकिन ये हेलोजन है। आप इसको रिप्लेस करवा के एलईडी लगवा सकते हैं। बाकी ये आपको सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ मिलता है, जो हैंडल्स हैं। ये काफ़ी सही है। और रूफ की बात करूँ तो ये जो मटेरियल है ना, ये मुझे खास नहीं लगा, वही है यार। इस पर थोड़े टाइम बाद ना मतलब ये थोड़ा सा वैसा सा हो जाता है बुर बुर से आ जाता है इन पर एंड जो इंटीरियर क्वालिटी है, वो यार मारुति की देखो पुरानी गाड़ी है। मतलब जैसी क्वालिटी तो लो ही है इसकी। इंटीरियर क्वालिटी की बात करो, जो प्लास्टिक्स यूज़ किए गए हैं, वो लो है। बट डैशबोर्ड आप देख सकते हैं, यहाँ से देखने में अच्छा लग रहा है। बट देखो, मैं अपना ओपिनियन दूँ तो गाड़ी ना आउटडेटेड हो चुकी है एंड इसको एक अपडेट की ज़रूरत है। क्योंकि हम 2015-14 से यही गाड़ी देखते आ रहे हैं सेम बस थोड़े बहुत इसको फेस लिफ्ट मिले हैं। वो भी हटा दो तो यार अब ये जनरेशन चेंज मांग रही है गाड़ी, अगर इसके राइवल से कंपेयर करें तो। इसके इंजन ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो एक ही इंजन ऑप्शन मिलता है आपको 1.5 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल जो प्रोड्यूस करता है 103 bhp and 138 newton metre torque. पहले आपको डीजल भी मिल जाता था इसमें जो 1.3 DDIS के नाम से बहुत फ़ेमस था। एंड अब वो डिसकंटिन्यू हो चुका है जब से बी एस सिक्स नॉर्म्स आए हैं तो बी एस सिक्स के बाद इसमें सिर्फ़ आपको एक पेट्रोल इंजन अगर इसके सेफ्टी फीचर्स की बात करो तो यहाँ पर आपको A B S E B D dual air bags and rear में आपको reverse parking sensors and camera मिल जाता है।
देखने के लिए मिलता है।
तो ये कुछ इसके सेफ्टी फीचर्स हो गए। So now let's talk about कि इसकी प्राइसिंग क्या आती है। सो, अगर आप ये वाला वेरिएंट ले रहे हैं जो कि अल्फा प्लस है स्पोर्ट्स एडिशन तो इसकी जो प्राइसिंग है वो है twelve lakh eighty thousand on road and अगर इसकी स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो टेन एटी से स्टार्ट हो जाती है।
अब अगर मैं इसके डायरेक्ट कंपटीटर की बात करूँ तो वो है Honda City fourth gen because दोनों की प्राइसिंग ऑलमोस्ट सेम है। जो फोर्थ जेन होंडा सिटी है वो भी इसी प्राइस रेंज में आती है जिसमें Ciaz आती है। तो अब वो आपके ऊपर है कि आपको कौन सी कार पसंद है बट कहीं ना कहीं Ciaz का जो लोअर वेरिएंट्स है वो सस्ता है उससे। वो साढ़े ग्यारह लाख कुछ से स्टार्ट होती है और ये टेन एटी से स्टार्ट हो जाती है। एंड जो इसका टॉप मॉडल आप सामने देख सकते हैं ये ट्वेल्व एटी का है। और अगर लुक्स की बात करें तो देखो वो सब्जेक्टिव है, मुझे पर्सनली Ciaz ज़्यादा पसंद है अगर मैं होंडा सिटी फोर्थ जेन से इसको कंपेयर करता हूँ but if we see it quality wise so Honda City में आपको काफ़ी बेटर क्वालिटी मिल जाती है Ciaz से अगर मैं कंपेयर करूँ तो।